साम्ताकारं भुजगसेनं पद्भनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगन सद्रिशं मेघवर्णं सुभांगं लक्ष्मी कांतं कमलनेनं योगी भिर्ध्यान गम्यं बंदे विष्णुम् भवभायाहरं सर्वलोके इकनाथं भवभायान विष्णुको बंदना गर्दे आज बाट मां बैशाख मां हात्मे प्रस्थुत गर्ने जमरको गर्दे छुँ यो जम्मा 25 अध्यायरु में छा रा सके सम्मा पूर्णी में भित्रई अर्थात बुद्धपूर्णी में मतना अगावाई इपच्ची सोथा अध्य काईले एक अध्याय आये काईले दुई अध्याय आये चूले तीन अध्याय गर्ग्राशकेको सम्माय मा प्रस्थुत गर्ने छू h ex. पहलो दिन मंवबायशाक माहात्मेमां काया एक जोडा अध्यायरु अर्थां पहलो रुद्धपूरु दोस्रु अध्याय प्रस्तत गर देशू ओम्नमो भगवते बाशुदेवाया अथा बैशाखा महात्मयम नारायणन नमस्कृत्य नरमचैव नरत्तमम देवीम सरश्वतिम व्यासम ततो जयमदीरयत पहले भगवान नाराण लाई अनि मनुष्य हरुमस्रिष्ट नरलाई अनि देवी सरश्वतिलाई र कथाकार व्यासलाई नमस्कार गररा साराले धर्मकुजय होस्पनी कथा प्रारंभगरनू पर्दचा सुताव वाज भयो प्यंग भवम राजा ब्रामणाह परमेष्टिना पुन्यम माधभ महात्मयम परिय प्रिच्छन महामनिम सुताजिली भन्न भायो हे सोन कातिक रिशियरू परमेष्टि ब्रह्माजी का पुत्र महामनिन आरज्जी संगा अम्बरिष्टि फेरी पनी वैशाग महात्मय सुन्नकालागी अम्बरिषव वाज सर्वेशाम पिमासानां त्वत्टो महात्मय मत्तम सुतम्मयापुरा ब्रह्मन एदा चोक्तम தयानागह हे ब्रह्मन तन महीले बर्णनगरिये का सबी महीना का महात्मय महीले स्रद्धापुर्पक पहले नहीं सुनी सके इस सब महीना अरुमIES बैशाक अवश्यने अति स्रेष्ट छा यसकारन फेरी विष्थारपुर्वक बैशाख महात्मय शुन्ने मलाई बड़ो लाला शाच छा हे विद्वान यो बैशाक महिना बगवान विष्णुलाई किन प्रिया छा यो बैशाख महिनामा कुन-कुन धर्म विष्णुलाई प्रिया छन। इ धर्मा अरुमा पनी गर्णा योग्या कुन-कुन धर्मा तेस्ता छन। जो विष्णुलाई अति प्रिया छन। कुणकुण दान गर्ना योग्य छा, तेसको क्ये फ़ल छा, रईयो महिनामा कुण देवताको आराधना गर्न पर्दा छा, ये नारज्जी स्रध्धापुर्णा मलाई विष्थार पुर्भक बताई दिने उसकी, यस बई साख महिनामा मादब भगवान का पुजा केके चीज जले गर्न पर्दा छा, नारज्जी ले भन्न पर्दा बाईो, महिने उईले ब्रम्मा जीशना यही कुरो सोधे को थियें, वहाले महिनामा पनि बईसाख महिना सबे बंदा उत्तम छा, ये पुन्य महिना सबे जीवार रुलाई आमाले जही इश्ठ फल्दीने महिनामाँ दान, यज्य, ब्रत तथा इस्तानले सारा पापलाई नास करदा छा। यो महिना धर्म, क्रिया तथा तपको शार हो। रद देवता हरुले पनी पुजित छा। सबै महिना हरुमा यो बैशाक महिना तेस्ते छा। जस्तो विद्या हरुमा बेद विद्या। मंत्र हरुमा प्र बर्ण हरुमा प्राम्मन पर्ण, प्रियवस्तु हरुमा प्राण, मित्र हरुमा भार्य, नदी हरुमा गंग, तेज युक्त पदार्थ हरुमा शुर्य, अस्त्र हरुमा शुदर्शन्चक्र, दातु हरुमा शुबर्ण, जसरी वैष्ण भरुमा महादेव जी र रत्न हरुमा कोश्टुब मनी चा उसे गरी धर्मका निमित्त सवै महिनामा वैषाक महिना सवै बंदा उत्तम चा संचार मा योज़नी विष्ण लाई प्यारो लागने अरको महिना चाई ना जो मनुष्य मेश संक्रांती में शुर्योदाय वदना पहिले वैषाक महिनामा निरंतरिष्णान गर्द चा त्यस पुरुशुपर लक्ष्मी र भगवान नाराण असा धैप्रिती गर्द हुन्चा जस्तो प्राणी अरुलाई अन्याले नहीं प्रसन्न र त्रिवति उन्चा बैषाक इस्तान गर्द ले विष्ण भगवान उस्तेई प्रकार ले प्रसन्न हुन्चा और बैषाक इस्तान मा लागै का मान चे अरुला देखेर खुशी हुन्चा जो मानिस वैशाख महिनामा प्राता स्तान गर्ण नित्य कर्म गर्द छा त्यो सब पाप बाटा मुक्त भायर विष्णु लोग प्राप्त गर्द छा वैशाख महिनामा स्तान गर्ण गालागी जो मानिस एक पाईलो पनी हिर्द छा तियो महापाप परुबाट बिमुक्त भायर विष्णुको साहिज्य मुक्ति प्राप्त गर्द छा। र निशन्देह उसलाई 10,000 अश्वमेद को फल प्राप्त गर्द छा। अथवा एकाग्र चित्त भायर जो मानिश संकल्प मात्र गर्द छा। उसलाई पनी सहय यज्यको फल मिल्ल छा। यसमाकुनेई संदेह छाईत। शूरिय मेश राशिमा रहता इस्तान का लागी जो मनुष्य धनुप्रमाण अर्थात पावकोश पावकोश को अर्था लगभग एक किलोमेटर मात्र पनी परजान छा। तियो शारा बन्धन अरुबाट छूटेरा विष्णुको शाहिज्य मुक्ति प्राप्त गाल छा। ब्रह्मांड का अंतरगत तिनी लोग अरुमा जोजो तिर्था छन। हे राजन्र ती सबै तिर्था बाहिर थोरैनी जल्मा प्रस्थतुतुन छन। लेखे का पाप यमराज को आग्याले तबसम्मा गर जन्छन। जबसम्मा प्राणी बैशाहिखमाईनामा जल्मा डुबेर श्तान गर दैन। हे राजन्थ बैशाहिखमाईनामा तिर्था रुगा अधिष्ठाता सबै देवता। शुर्योदाय देखी शुरुगारी छागाडी सम्मा। जल्भाहिरा आयरा बसेका उन्छन। छागाडी बनेको 144 मिनेट सम्मा। रब विष्णु भग्वान को आग्याले मनुष्यरको कल्यान गर्णका लागी प्रतिक्षागरी रायका उन्छन। जो पुरुष त्यस समय सम्मा श्तान गर्णाउदाइदन त्यस तालाई भहेंकर शराब दियरा तिनियरू आफना ठाउमा, आफना लोकमा फर्केर जान्छन। इस कारण हे राजिंद्र त्यस समय मा अवश्यनी स्तान गर्ण पार्ण। यावन्न कुरुते जन्तुर बैशाखे श्तानमंबसी तिर्थादी देवता शर्वा बैशाखे माशी भूमिप बहीर जलं समा स्रित्य सदासन्नी हितान्रिप शुर्योदयं समा रभ्य पस्चात सट गटिकावधी तिस्ठंती चाग्यया विष्णर नराणाम हितकाम्यया तावन्ना गच्छताम पुंशाम सापम्दत्वा सुधारुणम सोस्थानम यांति राजेंद्र तस्मात्स्थानम समाचरेत श्री इसकंद पुराणको बैशाख माहत्प्यमा नारद्र अंबरिष संबाद्मा स्थान प्रसंग सा नामगरेको पहिलो अध्याय समाप्तुल ह अब अमा दोस्रो अध्यायको कथा प्रसंग उल्लेक कर देशू नारद अवाच्छा न माधव समो माशो न कृते न समम युगम न च बेद समम सास्त्रम न तिर्थम गंगया समम न जले न समम दानम न सुखम भार्यया समम न कृषेस्टु समम बित्तम न लाभो जिवितात परह नारजि बन्मों वाईचै Hisaala refers to the Heeran Nowaysa integral being थेराजन भैषाक महिना जस्तो अरको कॉने महिना चैना सत्ययूग समान अरको कॉने यूग सैना बेद जस्तो अरको कॉने शाष्तर चैना तथा गंगाजी समान अरको कॉने तिर्था चैना पानी दान जस्तो अरुकुने दान चाईना, भार्यागा समान अरुकुने शुख चाईना, खेती जस्तो उत्तम अरको धन चाईना, जीवन जस्तो अरको कुने लाप चाईना, उपभास तुल्या अरुकुने तपश्या चाईना, दान्मन्दा बढ़ेरा अरुकुने शुख पोजन तुल्य और कुने टृपति नहीं, खेति जक्तो असल कुने व्यहवसाय चाइ जक्त्स다। याश चईन, आरोग्य बराबर कुने आननद चईन, केशब सिवा और कुने रक्षक चाईन, तेसे लोका माय बैशा कच्छ पभित्र और कुने महिनाच चाईन योकुरू रिशियरू जान दसन। न तपो न सना तुल्यम न दानात परमम सुखम, न धर्मस्तु दया तुल्यो न जोतिस्चक्षुशा समम, न त्रिप्ती रसना तुल्या न बाणिज्यक्रिशे समम, न धर्मेन समम मित्र न सत्ते न समम्यस, न रुग्या समुत्थानम न त्राता के सवात्पर, न माधवसमम लोके पवित्रम कव यो विदु हू। वैशाख महिना सवे बंदा स्त्रेष्ट महिनाओ। यो महिना शेशसाई भगवानलाई असद्धाई प्रिय महिनाओ। भगवानको प्यारो यो महिना मानिस ब्रत नगारी विताउंदाछा। त्यो सवे धर्म बाट बायगेर चाणे न जो मनुष्य नियम्पुर्वक वैशाख महिनामा बोजन गराउनामा प्रवृत्त होंचन तिनले अवस्य विष्ण भगवानको सायुज्य मोक्ती प्राप्त गालत चन यस्माकुने संदेह चाईना। यस्चन्चार मा अनेक प्रकार का धहन चन र नाना प्रकार का ब्रत च ति सबै शरिवला अत्यनत क्लेष्ट था पुनर जन्म दिने भाय गाछन। तर वैशाख महिनामा इस्थान मात्र लेने मनुष्य को पुनर जन्म हो दैना सबै दान अरुमा जुन पुन्य चा, सबै तिर्था अरुमा जुन फल चा त्यों सारा फल वैशाख महिनामा केवल जल्दान गर्णाले मात्रा प्रात्ताँच यदि जल्दान गर्णा आफ्टु सक्तिवा सामर्थ्य भायना रो उपायनी स्कियनावने कल्याण चाहने व्यक्तिले अरुगाटर बनी यो काम गराऊश किनकी यो दान सवै दानारु मद्धे स्रिष्ट दान हो स्वाश्य सामर्थ्य रहिते परश्यापी प्रभोधनं कर्तभ्यं भूतिकामेन सर्वदाना धिकम हितत्त। एकत सर्वदानानी जल्दानं तथैकत तुला मारो वितं पुर्वं जल्दानं बिशिष्यते। एक पटक सवै किसिम का दान पुन्यलाई तराजुको यहुटा पल्डामा राख्यो र अरको पल्डामा जल्दान को पुन्यलाई राख्यो त्याति बेला जल्दान को पुन्यने सारा दान होरु बंदा विशिष्ठ होना पुग्यो अर्धात त्योपटिको पल्डा भारी जो मानेश बाटो हिंडने बट्वा हरुलाई पौशाला राखी पानी प्याउंचा उसले आपना करोणों कुलको उद्धार गरगर स्वयम पनी विष्णु लोक प्राप्त करदा छा हे राजेंद्र पौशाला राखेर पानी प्याउंणाले देवता पित्री तथा रिशी सवय प्रसन्न हुनचन यस्मा कुनेई संसय चाईना पौशाला राखेर बाटामा थाकेका बट्वा हरुलाई पानी ख्वायर त्रिप्त पार्नु तिनियरुशिता ब्रह्मा शबय देवता प्रसन्न हुनो हे राजन जल चाहने हरु बैशाक महिनामा जल दान गर्शन। छाया को इच्छा उनेले छाता दान गर्शन। पंखा अर्था छीतल बतास को इच्छा उनेले बैशाक मा पंखा दान गर्दशन। सब दान अरुमां जल्लान, छातादान तथा पंखाको दान अती उत्तम मानिन छा, जसले बैशाख महिनामां बाल बच्चा परिवार भायका ब्राह्मन लाई, जल्ले भरियेको घळादान दिदैना, तियो पछी यस्चंचार मां काकाकुल भायर जन्मान छा, जो प्यासले ब कोईनामां, जो ब्यक्तिले ब्राह्मन लाई पंचा दान दिदैना, तियो शैकडों बायु रोगले पिडित भायर नरक भोग गर्छा, जो जन्द हिडाईले थाकेको बिग्य ब्राह्मन लाई पंखा न पाए, लुगईले पनी हमकी दिन चा, तियो सबई पाप बाटर ब्रह्म लोग पोगदा छा, तुरुन तई थकाई मेटाउने पंखा को दान जो गर्दाईना, तियो जन्द नरक का कष्ट हरु भोगेरा पाता की भई संचार मा जन्मन छा, ये माराज आध्याज्मिकादी दुख्ख हरु का शान्तिका लागी बैशाख महिनामा, एके पल अकोट भई पनि कषे गरी छाता दान गर्दा छा, बेश्टू को प्रिय वैशाख महिनामा, जो जन्द खाता दान गर्दाईना, तियो अर्क जन्ममा छाया न पावने उन्छा, र महाक्रूर पिशाज बन्दा छा, जो जन्सक्राउज का धुथारु भोगेरा खरु डान भगनु पर दैना रसंचार मा दुख पनी पाउनु पर दैना। खराव मागने ब्राह्मनला जो खराव दान दिन्छा निशंदेह त्यो जनकरोण जन्मसम्म यह संचार मा राजा भाहिरांचा। जो मनुष्य बाटो हिंडने लाई विशाउना, थकाई मारना, भास बसना, बाटा-बाटामा पाटी पोवा बनाऊचा, तेसका यह स्पुन्यको फल ब्रह्मा बनी बरणन गारना सकता है। बाटो हिंडधा हिंडदा ठाकेको बीप्रलाई जो आस्रय दें छा, तेस्पुण्यको फल बकान ब्रह्मा बनी सकताई दनू मध्यान्नामा आई पुगेका अतिती विप्रलाई यदि कसेले खुआयो बने त्यस्पुन्यको फल यती उंच बनेरा ब्रह्माले बने बने सकते हैं हे न राधिपा गनुष्यपलाई अन्नादान दिनो तत काल उप्सलाई त्रिप्तगर्नो यसकारंण संचार में अन्नादान जही अरको दान ओन अन्नादो मात्रिपित्रादिन विश्मा रयति भूमि पह तसमादं प्रसंग संती लोकास्त्रै लोगक्यवर्थिन हे राजन अन्नदाता लाई भेटे बच्छी अन्नदाता प्राप्त भाय बच्छी बाबु आमाको बनी इस्मरण हो बैदा अन्नदो मात्री पित्रा दिन बिश्मार रहती भूमिपा तेसे लेती नहीं डोक में अन्नदाता को असाद्धै महत्व छा सबैले अन्नको नहीं प्रसंशा गार्दा चनिए मातरह पितरस्चापी केवलं जन्महेतव अन्नदम पितरम लोके प्रवदंती मनी शिन आमार बाबु वनेया था केवल जन्म का कारण मात्र हुन। परन्तु जीवन दिनेत अन्न दाता हो। यह संचार्मा तेसेले पनी अन्न दाता लाई नहीं आमा बाबु मानियेको। बिग्य हुरुले पनी अन्न दाता लाई आमा बाबु भनरा बन्द छन। अन्न दे सर्व तिर्थाणी, अन्न दे सर्व देवता, अन्न दे सर्व धर्मास्च ति स्थंत्य परिपराजय ह। हे राजन जसले अन्न दान गर्दच, त्यो अन्न दाता में सबई तिर्था हरु आयर वसे कावंचन। त्यो अन्न दाता में सबई देवता अरु अशेखा होंचन। त्यो अन्न दाता में सारा अधर्माले बास करता सन। इसकंद पुराणको, वैशाख महात्मयको, नारद्र अंबरिष संबात अंतर्गतको, दान महीमा निरुपन गरियेको, दोस्तो अध्यायको कथा प्रसंग पनी समाप्त होंच। अब आजको यो बसाईमा इनने दुई अध्यायको कथा प्रसंग मात्र प्रस्तोत करदेश। फेरी महा अरको बसाईमा अरु बांकी अध्यायको कथालाई क्रमसा प्रस्तोत करदेश। अईले माप्रख्तता क्रिष्ण प्रसाद को एराला याँ अरु समक्ष विदा चांचु नमस्कार